हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपके यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान में बहुत ही ज़बरदस्त भर्ती आ चुकी है, राजस्थान नर्स भर्ती 2023। दोस्तों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर से संविदा जीएनएम नर्स के 1588 पदों पर फुल नोटिफिकेशन आ चुका है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, फुल नोटिफिकेशन वेबसाइट पर, वेबसाइट है RSMSSB की वेबसाइट पर पब्लिश कर दिया है। सबसे अच्छी बात दोस्तों, 10 जुलाई से ऑनलाइन शुरू होगा और आप लोग जो हैं 8 अगस्त 2023 तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, इसमें एग्जाम होगा और एग्जाम के बेस पर ही आप लोगों का सिलेबस, एग्जाम के बेस पर ही आपका सिलेक्शन होगा। बाकी सिलेबस एग्जाम के लिए जारी कर दिया गया है और एग्जाम आप लोगों का ऑफलाइन मोड में होगा। एग्जाम आपका 24 सितंबर 2023 को होने वाला है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेंगे फुल नोटिफिकेशन के बारे में, क्वालिफिकेशन के बारे में, जॉब लोकेशन के बारे में, सैलरी के बारे में, एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, इसके साथ ही सिलेबस के बारे में, निगेटिव मार्किंग है या नहीं है, ऑफलाइन पेपर होगा या ऑनलाइन होगा, लास्ट डेट क्या होगी, एग्जाम डेट क्या है, ए टू जेड फुल डिटेल्स की वीडियो है और इसमें हम आपको ए टू जेड सारी जानकारी देने वाले हैं। क्लियर है? तो दोस्तों बता दें, वीडियो के शुरू में ही कोई गलती हो जाती है, मैं आपसे पहले ही माफ़ी चाहता हूं। वैसे कोई भी यहाँ पे गलत इन्फॉर्मेशन मैं आपको नहीं दूंगा। जो फुल नोटिफिकेशन में जानकारी मेंशन की गई है ऑफिशियल, वही इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। बाकी मैं आपसे बता दूं कि इस एक वीडियो में आपको इस भर्ती के बारे में ए टू जेड सारी जानकारी दी जाएगी। तो अभी आप लोग जो है इस वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरा वीडियो देखिए अगर आपको सारी जानकारी चाहिए। चलिए चलते हैं फुल नोटिफिकेशन पर। तो दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे 14 पेज का यह फुल नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं। तो चलिए देखिए पेज नंबर वन, और यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन जो है ओपन हो चुका है। वेबसाइट पर विस्तृत विज्ञापन जारी किया गया है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर, यहाँ पे देखिए क्रमांक इसका है, नोटिफिकेशन नंबर है एनएचएम संविदा नर्स भर्ती 2023, नोटिफिकेशन क्रमांक नंबर है 2213, डेट मेंशन है 6 जुलाई 2023, यानी कि अभी अभी आधे घंटे पहले राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर ने संविदा नर्स की नोटिफिकेशन निकाल दी है। इसका विज्ञापन संख्या नोटिफिकेशन नंबर के साथ विज्ञापन संख्या नंबर है zero four oblique twenty twenty three. यहाँ पे देखिए संविदा नर्स भर्ती 2023, क्लियर है। तो आज ही का नोटिफिकेशन है। राजस्थान संविदा भर्ती नियम 2022 के अंतर्गत राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के लिए संविदा नर्स के गैर अनुसूचित क्षेत्र के 1400 एवं अनुसूचित क्षेत्र के 188 कुल 1588 यानी कि 1588 1588 पदों पर भर्ती हेतु निर्धारित प्रपत्र में ऑनलाइन आवेदन पत्र, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आमंत्रित किए जाते हैं। उक्त पद पूर्ण रूप से संविदा आधारित पद है तथा राज्य सरकार के निर्देशों के अनुसार यह पद केवल एक वर्ष या बढ़ी हुई अवधि या परियोजना अवधि तक होगा। वैसे आपकी जो ड्यूरेशन इसे बढ़ा दी जाएगी। बाकी राजस्थान एनएचएम से दोस्तों यह भर्ती निकाली गई है और इस भर्ती की सारी जिम्मेदारी राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर को दी गई है और पंद्रह सौ अट्ठासी पदों पर जीएनएम संविदा नर्स की वैकेंसी एनएचएम राजस्थान से दोस्तों निकाली गई है। क्लियर है। बाकी अगर आप लोग इसकी तैयारी करने वाले हो तो नर्सिंग इंडिया यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बहुत ही जल्दी आपका एग्जाम हो रहा है, 24 सितंबर को एग्जाम होगा, इसलिए आप लोगों की कल से ही तैयारी कराई जाएगी क्योंकि सिलेबस भी आ चुका है, एग्जाम डेट भी आ चुका है, लास्ट डेट भी आ चुका है। चलिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया क्या होगी, कैसे फॉर्म भरना है, ये आप लोग यहाँ पे देख लेना। राजस्थान की वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर आना है और आप लोग जो है दोस्तों फॉर्म को भर सकते हैं। नीचे आइए तो आवेदन एवं परीक्षा शुल्क के बारे में जानकारी है, जिसमें आप लोगों के लिए बता दें तो समान वर्ग व क्रीमी लेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के लिए छः सौ रुपये की एप्लीकेशन फ़ीस लगने वाली है। ऑप्शन खा राजस्थान के नॉन क्रीमी लेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए चार सौ रुपये की एप्लीकेशन फ़ीस है। बाकी समस्त दिव्यांगजन के लिए चार सौ रुपये की एप्लीकेशन फ़ीस लगने वाली है। फीस एक बार जमा होने पर वापस नहीं लौटाई जाएगी, इसकी भी यहाँ पे जानकारी दोस्तों दी गई है। आगे देखिए संविदा नर्स के रिक्त पदों का डिटेल्स यहाँ पे है और गैर अनुसूचित क्षेत्र के लिए कुल टोटल यहाँ पे 1400 वैकेंसी है, जिसमें आप लोग देखोगे कुल पद 1400 है। इसमें सामान्य के लिए, सामान्य में दोस्तों सामान्य के लिए 254 वैकेंसी, सामान्य महिला के लिए 204 वैकेंसी, विधवा के लिए 40 वैकेंसी है। इसी के साथ ही अनुसूचित जाति में जो है आप लोग देखोगे तो वैकेंसी है 111 वैकेंसी सामान्य के लिए, सामान्य महिला के लिए 90 वैकेंसी, विधवा के लिए सेवनटीन वैकेंसी है। इसी तरीके से आप लोग देखते रहिए, कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसी की जानकारी दी गई है। आगे बढ़ आगे बढ़ते हैं, हॉरिजेंटल रिजर्वेशन के बारे में जानकारी है, इसे आप लोग देख लेना। उत्कृष्ट खिलाड़ी के लिए 28 वैकेंसी रिजर्वेशन दी गई है। अनुसूचित क्षेत्र में दोस्तों 188 वैकेंसी है, जिसमें समान के लिए देखोगे तो 48 वैकेंसी समान के लिए एंड सामान्य महिला के लिए 38 वैकेंसी एंड विधवा के लिए 8 वैकेंसी है। इसी के साथ ही अनुसूचित जाति में दोस्तों सामान्य के लिए 5 वैकेंसी, सामान्य महिला के लिए 4 वैकेंसी, विधवा के लिए वैकेंसी नहीं है। अनुसूचित जनजाति के लिए सामान्य में 42 वैकेंसी है एंड सामान्य महिला के लिए 34 वैकेंसी, विधवा के लिए 7 वैकेंसी है। हॉरिजेंटल रिजर्वेशन दी गई है 3 वैकेंसी उत्कृष्ट खिलाड़ी के लिए। तो ये दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन का देखिएगा तो गैर अनुसूचित क्षेत्र की वैकेंसी की डिटेल्स थी मैंने दे दी है। अनुसूचित क्षेत्र की 188 वैकेंसी है, इसकी भी दोस्तों मैंने आपको डिटेल्स दे दी है। तो टोटल 1588 वैकेंसी संविदा जीएनएम नर्स की वैकेंसी राजस्थान एनएचएम से निकाली गई है। इसमें देखोगे तो नीचे आओगे तो कुछ भूतपूर्व सैनिकों के लिए भी रिजर्वेशन है, उत्कृष्ट खिलाड़ी के लिए भी रिजर्वेशन है और इसमें कुछ आपके लिए क्राइटेरिया है, इसे भी आप लोग यहाँ पे देख लेना। आगे यहाँ पे दोस्तों बताया गया है वेतनमान के बारे में, सैलरी के बारे में, है ना। तो सैलरी आप लोगों को दोस्तों हर महीने, क्योंकि देखिए संविदा जीएनएम नर्स की वैकेंसी है, इसलिए सैलरी आपको अट्ठारह हज़ार नौ सौ रुपये दिए जाएंगे। अब इसमें क्वालिफिकेशन क्या होगी, तो अगर आपने जीएनएम कर रखा है और आपके पास राजस्थान नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन है तो आप लोग फॉर्म भर सकते हो। बिल्कुल दोस्तों फ्रेशर यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं, एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा गया है। यानी कि जीएनएम कर रखे हो और राजस्थान नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन है तो आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। नीचे आओगे तो राष्ट्रीयता के बारे में बताया गया कि भारत का नागरिक हो तो आप लोग जो है इस फॉर्म को भर सकते हो। और इसमें चरित्र के बारे में भी कुछ जानकारी है कि आवेदन पत्र की दिनांक से छः महीने पहले के ना हो और अभ्यर्थी के रिश्तेदार द्वारा दिए हुए नहीं हो, तो इसमें चरित्र प्रमाण पत्र भी लगेगा। वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, जब आपका डीवी होगा उस समय चरित्र प्रमाण पत्र लगने वाला है। आयु सीमा की बात करते हैं तो एज क्राइटेरिया, आवेदक एक जनवरी 2024 को 21 वर्ष की आयु जो है प्राप्त कर चुका हो तथा 40 वर्ष का नहीं हुआ हो, यानी कि मिनिमम जो है 21 वर्ष आयु सीमा है एंड मैक्सिमम आयु सीमा 40 वर्ष यहाँ पे रखी गई है। और 1 जनवरी 2024 को आपकी एज काउंट होगी। 1 जनवरी 2024 तक अगर आपकी 21 वर्ष कंप्लीट हो जाती है तो आप लोग इसी फॉर्म को भर दो। और एक जनवरी 2024 तक अगर आपकी 40 वर्ष एज क्राइटेरिया हो रही है तो आप लोग भी इस फॉर्म को भर सकते हैं, क्योंकि 1 जनवरी 2024 को आपकी एज काउंट की जाएगी। ये बहुत ही अच्छी बात है, सबसे अच्छी बात मुझे लगी है, क्योंकि जनरल के लिए देखोगे तो 21 से 40 वर्ष की आयु सीमा है। इसके साथ ही साथ दोस्तों अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, ई डब्ल्यू एस के पुरुष अभ्यर्थियों को जो राजस्थान के मूल निवासी हैं उन्हें 5 वर्ष की छूट दी जाएगी एंड समान वर्ग की महिला अभ्यर्थियों के मामले में भी 5 वर्ष की छूट दी जाएगी, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। इसके साथ ही अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की महिला अभ्यर्थी को दोस्तों 10 वर्ष की छूट मिलेगी जो राजस्थान की मूल निवासी हैं। तो आयु सीमा में बहुत छूट यहाँ पे मिलने वाली है, तो आप लोग इस फॉर्म को जरूर अप्लाई करिए और आपको जॉब लेना है, क्योंकि आयु सीमा में बहुत सारे यहाँ पे छूट दी जा रही है। और इसके बाद दोस्तों देखोगे तो विवाह पंजीयन के बारे में भी जानकारी है, परीक्षा शुल्क के बारे में मैंने आपको जानकारी दे दी है और इसमें बताया गया कि 10 जुलाई 2023 से ऑनलाइन शुरू हो रही है और आप लोग 8 अगस्त रात को 12 बजे तक फॉर्म को ऑनलाइन मोड में अप्लाई कर सकते हो। परीक्षा आयोजन की बात करते हैं तो बिल्कुल कंफर्म एग्जाम डेट है और संविदा नर्स के पदों की भर्ती हेतु बोर्ड द्वारा परीक्षा संभावित 24 सितंबर 2023 को आवंटित परीक्षा केंद्रों पर करवाई जाएगी। इस संबंध में विस्तृत सूचना बोर्ड की वेबसाइट पर प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से अलग से दे दी जाएगी। बोर्ड के पास परीक्षा की दिनांक एवं स्थान में परिवर्तन करने का तो अधिकार होगा, लेकिन ये डेट बिल्कुल कन्फर्म है 99%। 24 सितंबर को दोस्तों आप लोगों का 24 सितंबर 2023 को आपका ऑफलाइन मोड में एग्जाम होगा, जिसके लिए पाँच से लेकर एक हफ्ते पहले आप लोगों का फाइव से लेकर एक हफ्ते पहले या फिर दस दिन पहले आपका एडमिट कार्ड दोस्तों जारी कर दिया जाएगा। यानी कि फोर्टीन सितंबर को फोर्टीन सितंबर को भी आप लोगों का एडमिट कार्ड यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। बाकी नीचे आओगे तो आवेदन कैसे करें इसकी भी जानकारी इसमें दी गई है, आप लोग देख लेना दोस्तों। इसके बाद दोस्तों आप लोग नीचे आते हैं और यहाँ पे कुछ आंसर की के बारे में जानकारी है, क्योंकि आप लोगों का आंसर की जारी किया जाएगा और आंसर की जारी करने के बाद अगर आपको किसी क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन करना होगा तो उसके लिए प्रत्येक आपत्ति के लिए आपको सौ रुपये का शुल्क जो है जमा करना होगा। ये जानकारी भी इसी में दी गई है। बाकी आप लोग संशोधन भी कर सकते हो। संशोधन के लिए तीन सौ रुपये पेमेंट करना होगा। तीन सौ रुपये शुल्क देकर आप लोग जो हैं जो फॉर्म में आपकी त्रुटि हो गई है तो उसे आप लोग सुधार भी कर सकते हैं। नीचे आओगे तो जाति प्रमाण पत्र के बारे में कुछ क्राइटेरिया इसे देख लेना। अगर कोई डाउट होगा तो नीचे कमेंट करना, मैं स्पेशल वीडियो दोस्तों बना दूंगा। इसके बाद दोस्तों नीचे आओगे तो अब बात करते हैं ट्वेंटी नंबर सिलेबस के बारे में। तो संविदा नर्स के पदों पर भर्ती हेतु परीक्षा की स्कीम एवं पाठ्यक्रम के बारे में जानकारी है। संविदा नर्स जीएनएम के पदों पर सीधी भर्ती हेतु परीक्षा की स्कीम है। परीक्षा का आयोजन ऑफलाइन किया जाएगा, यानी कि ऑफलाइन मोड में दोस्तों आपका परीक्षा होगा। परीक्षा पेपर का समय एक घंटा तीस मिनट यानी कि नब्बे मिनट में नब्बे मिनट का समय रहेगा और ऑफलाइन पेपर रहेगा। और इसमें बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, यानी कि एम सी क्यू टाइप्स के क्वेश्चन रहेंगे। इसमें नेक्स्ट देखते हैं नंबर फोर, प्रश्न पत्रों में प्रश्नों की संख्या सौ रहेगी एंड सभी प्रश्नों के अंक समान होंगे। प्रत्येक प्रश्न चार अंक का होगा। प्रत्येक प्रश्न चार अंकों का होगा। गलत जवाब दिए जाने पर प्रति प्रश्न नकारात्मक वन बाई फोर काटा जाएगा। तो अब देखिए क्वेश्चंस जो है आपके इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में होंगे। तो क्वेश्चन आपके इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में होंगे, यानी, यानी कि बाई लैंग्वेज में आप लोगों के क्वेश्चंस बनाए जाएंगे, क्योंकि ऑफलाइन है और RSMSSB आपका पेपर करवाएगा। तो दोस्तों क्वेश्चन इंग्लिश और हिंदी दोनों में रहेंगे और ऑफलाइन पेपर रहेगा एंड इसमें नब्बे मिनट में आपको सौ क्वेश्चन करने होंगे जो कि चार सौ नंबर का होगा। एक क्वेश्चन आपके चार नंबर के हैं, क्लियर है। और इसमें वन बाई फोर का नेगेटिव मार्किंग है, यानी कि दोस्तों अगर आप लोग चार क्वेश्चन गलत कर दोगे तो आपके एक नंबर यहाँ पे कटने वाले हैं, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। बाकी परीक्षा का पाठ्यक्रम यहाँ पे दिया गया है। पद से संबंधित न्यूनतम प्रोफेशनल योग्यता के बारे में जानकारी, यानी कि fifty five question, fifty five question, एक क्वेश्चन फोर नंबर का है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। एक क्वेश्चन फोर नंबर का है तो अच्छे से आप लोग तैयारी करिए। और 55 क्वेश्चन नर्सिंग से पूछे जाएंगे। नर्सिंग का यहाँ पे टॉपिक दिया गया है, इसका मैं अलग से चर्चा कर लूँगा। इसमें टॉपिक दिया है क्या क्या आपको पढ़ना है नर्सिंग में, और इसी से दोस्तों 55 क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे देखिए एन राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत संचालित कार्यक्रमों योजनाओं से संबंधित 15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि 60 मार्क्स का होगा। नेक्स्ट यहाँ पर राजस्थान के संबंध में सामान्य ज्ञान, राजस्थान का विकास, भूगोल, इतिहास, पर्यटन स्थल, भाषा, संस्कृत, त्यौहार, संगीत, मेले, लोक, ये सब कुछ इससे पाँच क्वेश्चन, पाँच क्वेश्चन ट्वेंटी नंबर के पूछे जाएंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन फोर नंबर का है और वन बाई फोर का निगेटिव मार्किंग है। समसामयिक घटनाएं में देखोगे तो समसामयिक घटनाएं में दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय एवं राज्य स्तरीय से रिलेटेड यहाँ पे करंट अफेयर से पाँच क्वेश्चन पाँच नंबर के पूछे जाएंगे। एंड कंप्यूटर से पाँच क्वेश्चन पाँच नंबर के पूछे जाएंगे। एंड समान चिकित्सा, स्वास्थ्य, पोषण, स्वच्छता से संबंधित समान ज्ञान से फिफ्टीन क्वेश्चन, फिफ्टीन क्वेश्चन दोस्तों फिफ्टीन क्वेश्चन सिक्सटी मार्क्स के पूछे जाएंगे। तो सौ क्वेश्चन होंगे, फोर हंड्रेड मार्क्स का होगा। एक क्वेश्चन आपके चार number, one by four negative marking है। बाईलिंगुअल में आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, नब्बे मिनट में आपको सौ क्वेश्चन करने होंगे, ऑफलाइन पेपर होगा। ये मैंने सब कुछ चर्चा कर लिया है, सिलेबस की जानकारी दे दी है, क्वालिफिकेशन की जानकारी दे दी है, एप्लीकेशन फीस के बारे में जानकारी दे दी है, यानी कि ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन हमने आपको इस वीडियो में दे दी है। हरिप्रसाद शर्मा अध्यक्ष, ये नोटिफिकेशन रिलीज की गई है। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा। बाई मिस्टेक कोई गलती हो गई है आपसे माफ़ी चाहता हूँ। धन्यवाद।